आज की वीडियो में हम बताने वाद हैं कि जोमारे टेक्नो स्पार्क 20C फोन है तो टेक्नो स्पार्क 20C फोन की सेटिंग्स पर जाकर कैसे अपने फोन में कैसे अपने फोन की सेटिंग्स पर जाकर incoming call not show screen problems को आप कैसे solve कर सकते हैं जैसे कोई भी calls आपके フォोन में आती है और calls वगर आपके phone की screen पे show नहीं हो रही है तो आप कैसे 한ओ क पने phone की incoming calls की problem को ठीक कर सकते हैं और आप कैसे solve कर सकते हैं अपने phone की settings पर जाकर तो आज हम बताने वाले हैं कि incoming call not sure screen problems को कैसे solve कर पाएंग और कैसे ठीक कर सकते हैं तो आज हम बताने वाले तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ में बैल आइकन दबाने ना भूलें तो आप देखते हैं आइकन शोर हैं जिसमें से सैटिंग्स पर जाना है क्लिक करते ही फॉन की सैटिंग्स से उपन हो जाएगी तो आप कैसे incoming call not sure screen problems को solve कर सकते हमने फॉन में और जब आप इस पर जाते हैं कि एक मनेजमेंट पर इस पर जाकर incoming calls की problem को solve कर सकते हैं एप लिश्ट पर चले जाने हैं और आप लिश्ट पर आपके पास से options आ रहे हैं और आपके फोन में जिसमें से आपके पास options आ रहे हैं कि फोन आइकन्स का तो आपको फोन आइकन्स पर जाना है कि फोन आइकन्स पर जाकर आपके फोन में incoming call not sure screen problems को solve कर सकते हैं incoming call की problem को ठीक कर पाएंगे storage and catch पे लिख करना और storage data को clear कर देना कुछ इस तरहीं से जिसमें से आपके पास option आता है कि नोटिफिकेशन का जिसमें नोटिफिकेशन पर्मिशन को यहां से अलाव कर दे रहे हैं और साथ में आपको पर्मिशन पर जाकर call log permission जो होती है इसको भी अलाव कर दे रहे हैं जिससे incoming call not sure screen problems को आप solve कर सकते हैं और आपके phone में जो भी calls वेर आती है तो आपके स्क्रीन पर शो करने लगेगी जिस तरह से incoming calls की problem को ठीक कर सकते हैं तो आपको वीडियोश लेकर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ में बैल आइकन दवाना ना भूलें थैंक्यों नेक्ट वीडियो के इंतजा करें वीडियोश को श्रय करें